नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप? What is massage therapy? आज हम बात करेंगे मसाज थेरेपी का और उसके बेनिफिट्स का, उसके छह प्रूवन बेनिफिट्स क्या है। कहने के लिए तो हजारों बेनिफिट्स आपको बताए जा सकते हैं, इसमें भी फायदा उसमें भी फायदा, और टेक्निकली ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत फायदेमंद है। इसलिए छोटे बच्चों में मसाज बताई जाती है, बुजुर्गों में मसाज करते रहना चाहिए, पैरों की मसाज होते रहनी चाहिए, सर की मसाज होते रहनी चाहिए। सो नॉनदलेस ब्लड सर्कुलेशन, ये हर जगह का जहां भी मसाज होता है वहां ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और स्ट्रेस रिलीफ करने में बहुत फायदेमंद होता है। लेकिन इसके और क्या फायदा है, किन किन बीमारियों में ये एक्चुअली एज अ ट्रीटमेंट दे सकते हैं। मसाज के भी कई सारे टेक्निक्स भी होते हैं, कई सारे टाइप्स भी होते हैं। आपकी नीड के, आपकी फिजिकल कंडीशन के मुताबिक मसाज थेरेपिस्ट आपकी मसाज चूज कर सकते हैं कि भी सिर्फ मसल पे करना है, सॉफ्ट टिश्यू पे करना है, हार्ड मसाज करना है, सॉफ्ट मसाज करना है, ऐसा वैसा। और इसके ऊपर भी बहुत से साइंटिफिक रिसर्च हो चुके हैं। और आज को आज जो हम आपको बताएंगे, इसके जो बेनिफिट आपको बताएंगे, किस पर्टिकुलर बीमारी में बहुत ज्यादा बेनिफिट माने जाते हैं। इस छह छह चीजें आपको जाननी है हेल्थ पर्पस के लिए। एविडेंस मेडिकल रिसर्च ये बताता है मसाज थेरेपी कुछ पेन वाली कंडीशंस में, लोअर बैक पेन या chronic neck pain, neck pain, back pain जो बहुत कॉमनली लोगों को होते हैं, चाहे बहुत ज्यादा यूज करने में, मोबाइल यूज करने, कंप्यूटर यूज करने में, गलत पोस्चर में बैठने से, उसकी वजह से कई बार हेडेक्स होते हैं, कई बार हाथ नम होता है, हाथ पैर नम होते हैं, उसमें बहुत फायदेमंद है। तो regular massages will definitely help, muscle stiffness relief होगी, ब्लड फ्लो बढ़ेगा, गर्माहट मिलेगी, पोस्चर करेक्ट हो सकता है। So yes, massage with correct posture. Posture पे हमारा डेडिकेटेड वीडियो जरूर देखना है, posture by Dr.Education YouTube पे टाइप करके। इसके अलावा दूसरे तरीके से रिसर्च बताता है कैंसर पेशेंट्स में, जी हाँ, कैंसर की वजह से भी कई लोगों को पेन होता है, डिप्रेशन आता है, एंजाइटी रहती है और मूड खराब रहता है। तो कैंसर पेशेंट्स में शॉर्ट टर्म के लिए एटलीस्ट कुछ वक्त के लिए मसाज बहुत हेल्प करती है। सो it relaxation better होगा, मूड बेटर होगा, पेन बेटर होगा, रिड्यूस होगा, that is also good. So cancer patients में भी हेल्प करता है। कुछ scientific literatures research massage therapy को डिप्रेशन के लिए बहुत बढ़िया मानते हैं, कई प्रूवन है that obviously stress कम करेगा, लेकिन डिप्रेशन में भी full body massages pregnant ladies में या कोई पोस्ट पोस्टपार्टम डिप्रेशन या किसी भी प्रकार के डिप्रेशन में आपको मसाज जो है बहुत फायदे देगी। इसके अलावा मसाज फटीग, कमजोरी, फाइब्रोमायल्जिया इस और क्रोनिक फटीग सिंड्रोम जैसी बीमारियों में भी बहुत फायदे करता है। यानी किसी कारणवश आपको कमजोरी रहती है, कोविड के बाद कमजोरी रहती है, चिकनगुनिया के बाद कमजोरी रहती है, हाथ पैर दर्द होते रहते हैं, उठने का मन नहीं करता, मसाज आपको हेल्प करेगी। एक्सरसाइज, मसाज, योगा, अच्छी डाइट, अच्छी नींद, बंदा ठीक है कि नहीं, और क्या चाहिए। तो मसाज इज वेरी गुड। आप मसाज कराओ, रेगुलरली कराओ, हफ्ते में दो बार कराओ, एक बार कराओ, कराओ तो सही। तो that is very very important. Several studies इसके ऊपर हो रखी है मसाज थेरेपी। बच्चों में मसाज थेरेपी जो है कई सारे बेनिफिट्स हैं। छोटे बच्चों की तो वैसे ही इंडिया के अंदर चलन है, होती है, और वेट गेन करने में, हेल्थ इंप्रूव करने में, जॉइंट्स ताकत बढ़ाने में, बोन्स की हेल्थ बढ़ाने में, मसल्स की ताकत बढ़ाने, जल्दी खड़े होने में, बच्चों की ग्रोथ में परफेक्ट, बहुत अच्छा है मसाज। मसाज थेरेपी इसके अलावा <clears throat> थोड़े से उसके रिस्क भी होते हैं, कुछ रिस्क भी होते हैं, इसीलिए प्रैक्टिस ट्रेंड प्रैक्टिशनर हो, मसाज थेरेपिस्ट हो, तभी ज़्यादा अच्छा है। मसाज के जो रिस्क हो जाते हैं कि अगर आपकी कोई ऐसी बीमारी है जो मसाज थेरेपिस्ट को नहीं पता और बहुत ज़्यादा हैवी मसाज वो कर दे, तब आपको दिक्कतें आ सकती है। कुछ पेन्स एग्रीवेट हो सकते हैं, कुछ अगर ट्रॉमा है वो इंजरी बढ़ सकती है। सो, कितनी मसाज करानी है आइडियली, मसाज की फ्रीक्वेंसी और ड्यूरेशन डिपेंड करेगा टाइप ऑफ मसाज पे और आपका टारगेट ऑफ एरिया क्या है उसके ऊपर। ज़्यादा रिसर्च बताते हैं कि आपके थेरेपिस्ट और आपकी बीमारी उस पर और आपके जो रिस्पॉन्स है मसाज का उस पर डिसाइड होना चाहिए कि हाउ ऑफन यू नीड. कई बार इनिशियली मसाज थोड़ा रेगुलरली लगती है, फिर मेंटेनेंस में मसाज कम भी यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल लिम्फेटिक ड्रेनेज के लिए मसाज होती है। लिम्फ नोड्स, किसी के लिम्फ वेसल्स, खून पैरों में सूजन होती है तो कुछ प्रकार की मसाज लिम्फेटिक ड्रेनेज होता है उससे, और या रिसेंट कोई ऑपरेशन हुआ, कुछ मेडिकल कंडीशन है उस चीज के लिए, तो ऐसे लिम्फेटिक ड्रेनेज में आपको डेली मसाज लगेगी कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए ओवर टाइम धीरे धीरे दो तीन हफ्ते के बाद आपका डेली मसाजेस की जगह धीरे धीरे कम हो जाएगी लिम्फेटिक ड्रेनेज में। डीप टिश्यू मसाज जिसे कहते हैं, जो स्लो फोर्सफुल स्ट्रोक्स लगाए जाते हैं deeper layer of muscle, deeper connective tissue तक जाने के लिए, टारगेट करते हैं आ, कुछ मसल इंजरीज को, उसको उसके मसल टारगेट उनका होता है मसल डैमेज या इंजरी, वहां स्कार है उसके लिए। तो ऐसे डीप टिश्यू मसाजेस जो हैं वो डेली नहीं ज्यादा करनी चाहिए, वो सिर्फ few times in a week आप कर सकते हैं, दिन में, हफ्ते में दो या तीन बार, ठीक है। तो आप डेली करते हैं तो that is deep tissue massage should not be done, advisable नहीं है, बट या कर सकते हैं, मना ही नहीं है। Few times in a month अगर आपका पेन चला गया है, पेन है तो few times in a month is also fine, right. Massage therapist का ज्यादा एक ट्रेन मसाज थेरेपिस्ट आपको बताएगा आपके लिए क्या है। और स्काल्प मसाज की बात करें भाई, बहुत रिलैक्सिंग होती है और ब्लड प्रेशर भी कम कर सकती है, हार्ट रेट भी कम कर सकती है, राइट। बहुत सारी स्टडीज इसके ऊपर हुई है और पंद्रह से पच्चीस मिनट की स्काल्प मसाज हफ्ते में दो बार या बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया देखी जाती है इसमें। हफ्ते में दो बार आप करो, मज़ेदार। फुल बॉडी मसाज कई बार जिसे स्वीडिश मसाज भी कहते हैं, उससे पूरी बॉडी में रिलैक्सेशन, एंजाइटी, पूरी बॉडी में आपका पोस्चर बेटर होता है। इस टाइप की मसाजेस ओकेजनली ही करनी चाहिए या हफ दो हफ्ते में एक बार या मंथ में एक दो बार, इस तरह से करनी ज़्यादा बेहतर है। और मसाज चेयर, जिसे मसाज चेयर आता है, वो भी कुछ एंकल में दर्द है तो उसमें रिलीफ कर सकती हैं। इसके ऊपर भी स्टडीज़ हुई हैं, पायलट स्टडीज़ हुई हैं जिसमें बेनिफिट देखे गए हैं, जो एक बार में बीस मिनट मसाज करें तो बेनिफिट देखे गए हैं। तो ऐसे में भी आपको ये नहीं बोला जाएगा कि डेली उसके ऊपर बैठो, उसमें भी few times in a week ही ज़्यादा बेहतर होता है। सो बैक पेन या नेक पेन या इस प्रकार की कंडीशंस में आप जो मसाज कराएंगे, डीप टिश्यू मसाज आपके डेली कराने में भी फायदा होता है। थर्टी मिनट्स के लिए दस दिन तक करते हैं तो पेन में रिलीफ मिल जाता है, फिर मेंटेन कराओ बैक पेन या नेक पेन के लिए। एंजाइटी के लिए भी आप मसाज सिक्सटी मिनट्स तक अगर आप कराते हैं, तीस से थर्टी टू सिक्सटी मिनट्स, तो आपके सेरोटोनिन लेवल्स थर्टी परसेंट तक आपके बढ़ जाते हैं, तो आपको फील गुड होता है। प्रेगनेंसी के अंदर भी आप अगर मसाज कराते हैं उसमें फ़ायदा होता है। Stress reduction, pain reduction, blood pressure reduction, stress muscle tension reduction, इसमें फ़र्क। रिस्क कहाँ है? अगर किसी को कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, यानी फीमेल्स अगर आप पीरियड्स के दौरान है या आपके ब्रोकन बोन्स या फ्रैक्चर्स हैं, तो थोड़ा ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा मसाज उस समय ना कराएं। किसी को अगर कैंसर है तो बहुत ज़्यादा मसाजेस नहीं करानी। ऑस्टियोपोरोसिस है या ओपन वुंड है, कहीं चोट लगी हुई है, ऐसे केस में बहुत हड्डियां कमज़ोर है तो बहुत डीप मसाज नहीं कर सकते। तो अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें कि भाई मैं मसाज करा सकते हैं, करा सकते हैं या नहीं, और अपने मसाज थेरेपिस्ट से ज़रूर बात करें। सो बहुत सी टाइप की मसाजेस होती हैं, Swedish massage, hot stone massage, फलाना मसाज, एरोमा थेरेपी मसाज, जो कई सारे छोटे छोटे बेनिफिट्स होते हैं मूड के लिए, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, पेन के लिए। तो if you want you can try them, एक हेल्दी पर्सन ट्राई कर सकता है। हॉट स्टोन से और ज़्यादा ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, रिलैक्सेशन बेटर होता है, ब्लड मसल टेंशन कम होता है, और एरोमा से आपके सेंसेस भी इन्वॉल्व हो जाते हैं। सो, ये सारे एक एडिशनल्स हैं, एडिशंस होते हैं। और स्पोर्ट्स मसाज अपने आप में एक चीज़, अगर आप एक्चुअली एथलीट हैं और बार बार इंजरीज होती रहती हैं आपको, तो वो एक इंजरीज को प्रिवेंट करने के लिए या हीलिंग बेटर करने के लिए स्पोर्ट्स मसाज एक रेगुलर चीज़ हो जाती है, जो एक तरीके से फुल बॉडी मसाज हो जाती है, जो मसाज थेरेपिस्ट आपको नीड टू नो बेसिस पे आपके हिसाब से deep pressure, low pressure, smoothing strokes के हिसाब से करते हैं। So it's also good good option for you. Trigger points भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, कुछ लोगों में कुछ ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं, वो इंजरीज, क्रोनिक पेन्स या मसल टाइटनेस हो जाती है, कुछ ट्रिगर पॉइंट्स को, प्रेशर पॉइंट्स को आप uh, ज़रूर टारगेट कर सकते हैं क्रोनिक पेन, क्रोनिक कंडीशंस में। और ऐसे में जब भी आप मसाज करने जाओ, लाइट लाइट वेट क्लोथ्स पहन के जाएं, ये बहुत अच्छा रहेगा। So that's all. I hope massage के बारे में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई है। और कुछ थाई मसाज वसाज भी होती हैं जो फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, सर्कुलेशन के लिए, एनर्जी लेवल्स के लिए बहुत अच्छी मानी जाती हैं। सो थेरेपिस्ट जो है आपकी बॉडी को स्ट्रेच वेच करते हैं इसमें, तो that is also okay, so that is also good. So ये सारे हैं, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें सुनने को मिलेगी आपको मसाजेस में। अपने डॉक्टर से बात करें अगर आपको कोई बीमारी है, हेल्दी है तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। So that's all, thank you so much. Please share this video, stay connected, stay healthy.